फ्रेंड्स, आज हम पंजाब विधानसभा चुनाव 2022 का astrological analysis करेंगे और देखेंगे कि पंजाब में कौन बनाएगा सरकार, आप, कांग्रेस या BJP। पहले हम पंजाब असेंबली इलेक्शंस 2022 के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये जो इलेक्शन होना है वो 117 मेंबर्स के लिए होना है और ये स्टार्ट होगा 20 फरवरी से और 10 मार्च को इसका रिजल्ट डिक्लेयर होगा। इस समय जो पंजाब के करंट सीएम हैं मिस्टर चरणजीत सिंह जी, उनका जन्म हुआ था 1 मार्च उन्नीस को। ये इंटरनेट से डेट ऑफ बर्थ लिया गया है। ये कांग्रेस पार्टी से हैं और ये सोलहवें जो है सीएम बने हैं पंजाब के, जो 20 सितंबर 2021 को अपॉइंट किए गए हैं। ये चरणजीत सिंह जी का हॉरोस्कोप है, डेट ऑफ बर्थ से लिया गया है। उनके बारे में और टाइम की जानकारी नहीं मिल पाई है, तो इसमें हम भृगुनंदी नाड़ी से ही चेक कर लेंगे। एस्ट्रोलॉजी में कई विधियां हैं, कई मेथड्स हैं प्रेडिक्शन करने के, उसमें भृगुनंदी नाड़ी भी एक है, केपी सिस्टम भी है, वैदिक पराशर सब हम जानते हैं। तो उसमें कई विधियां होती हैं। तो इसमें हम देख लेते हैं कि जो जुपिटर है वो सूर्य के साथ है। सेकंड सेकंड हाउस नहीं मानेंगे क्योंकि इसका कोई लगन तो हमारा फिक्स है नहीं है, कुंभ राशि में है। और मंगल जो है वो नीच का है राहु के साथ में, लेकिन वक्री हो गया है, यानी कि नीचता को और राहु से राहु को छोड़ना चाहता है। और यहाँ पे जो शनि है वो अपने मित्र वीनस के साथ में है मकर राशि में, उसका मरकरी भी है यहाँ पे फ्रेंड, तीनों अच्छी कंडीशन में है। तो इस तरह से देखा जाए तो चरणजीत सिंह जी का हॉरोस्कोप बहुत स्ट्रांग है, काफ़ी सॉलिड है। क्योंकि अगर गोचर देखा जाए तो इस समय गोचर जो है जुपिटर का जो गोचर है वो कुंभ राशि में ही हो रहा है और शनि का गोचर इसी में है मकर राशि में। तो करंट इलेक्शन के के रिलेशन में देखा जाए तो इनका जो हॉरोस्कोप है काफ़ी स्ट्रांग है और इनका अपने पद पर बने रहने की पूरी उम्मीद है। इस हॉरोस्कोप को देख के ऐसा हम कंक्लूड कर सकते हैं। ये है भगवंत सिंह मान जी का हॉरोस्कोप।
इनको आप पार्टी ने एज अ सीएम कैंडिडेट उतारा है पंजाब इलेक्शन में। इनका जन्म सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर का है, ये भी इंटरनेट से लिया हुआ है और अधिक जानकारी नहीं मिल पाई है इनके बारे में, डेट ऑफ बर्थ और टाइम के बारे में। इनका भी हॉरोस्कोप देख लेते हैं डेट ऑफ बर्थ से। तो इनका अगर आप हॉरोस्कोप देखेंगे तो इनका सूर्य जो है वो नीच का है, बुध के साथ में है और गुरु भी इनका नीच का है। नीच के प्लैनेट भी कोई ख़राब नहीं होते, डिपेंड करता है वो कौन से हाउस में कौन सी राशि में है और नवांश में उनकी क्या स्थिति है, चलित में उनकी क्या स्थिति है। तो इसलिए नीच के प्लैनेट भी राजयोग देने की क्षमता रखते हैं। यहाँ पे चंद्र है, केतु के साथ में है। मंगल यहाँ पे इनका भी वक्री है, मेष का मंगल है। यहाँ पे सूर्य की स्थिति है वो जुपिटर से दसम स्थान में है। शनि इनका मिथुन राशि का है। अभी जो करंट गोचर देख लेते हैं, करंट गोचर जो है वो जो है जुपिटर का यहाँ पे बनता है कुंभ राशि में, और कुंभ राशि से ये जो कुंडली का शनि है उससे संबंध बनाता है नवम पंचम। इस तरह से देखा जाए तो ये अच्छा सहयोग बनता है। और शनि यहाँ पे बैठा हुआ है ऑलरेडी, तो यहाँ पे भी गुरु शनि का योग बनता है जो कि अच्छा है, स्ट्रांग है कुंडली, अच्छी कुंडली है। ये भी चुनाव जीतने की क्षमता रखते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री पद के लिए कुछ और योगों का होना जरूरी है जो इसमें मुझे दिखाई नहीं देते हैं। ये है कैप्टन अमरिंदर सिंह जी की कुंडली। इनका जन्म हुआ था ग्यारह मार्च 1942 को।
ओबीएल को अपने लखनऊ वाले को।
ये भी पंद्रहवें मुख्यमंत्री रहे हैं पंजाब के।
बैठे नहीं
कांग्रेस ने इनको हटा के चन्नी जी को मुख्यमंत्री बनाया था। इनका हॉरोस्कोप देख लेते हैं।
ये होता है कि भैया डेटा दे दिया और वो एक्टिवेशन करेंगे।
इनके में मंगल, शनि और जो गुरु हैं एक साथ हैं वृषभ राशि में।
डेटा कंपनी देती है।
और सूर्य है कुंभ राशि में। यहाँ पे कुंभ राशि में अभी जुपिटर बैठे हुए हैं गोचर में और जो शनि है वो मकर राशि में बैठे हुए हैं। तो शनि यहाँ पे सैटर्न नटल के जो सैटर्न और जुपिटर है उनसे संबंध बना रहे हैं, लेकिन जुपिटर की ब्लेसिंग्स यहाँ पे कहीं नहीं मिल गई हैं, इसलिए इनका मुख्यमंत्री बनना भी मुश्किल है। जो वोट है उनकी काउंटिंग होगी 10 मार्च 2022 को, रिजल्ट भी उसी दिन डिक्लेयर होगा। तो हम सन चार्ट से देखेंगे कि पंजाब इलेक्शन में किसकी स्थिति अच्छी रहेगी। तो जो लगन माना जाता है वो माना जाता है इस समय जो सरकार होती है किसी भी आ, किसी भी राज्य की
ना ना कॉल का नहीं होता।
करंट जो पार्टी है तो उसके लिए लगन काफ़ी स्ट्रांग है। जुपिटर इसका लगन का स्वामी है जो कि थर्ड भाव भाव में बैठा है, सूर्य के साथ में है। और यहाँ और लगन में जो बैठे हैं वो बैठे हैं इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड
करना क्या है यार उसमें क्या
और पंचम के लॉर्ड, ठीक है। और इसी तरह से अगर अपोजिशन को देखा जाए तो यहाँ पे जो
ये तो है नहीं
अष्टमेश है वो बैठ गया है और इनके खुद के लॉर्ड खुद अष्टम हो गए हैं।
यार मुझसे कुछ ना खाना है यार
इनका जो इलेवेंथ लॉर्ड है वो खुद सत्तारूढ़ पार्टी के लगन में जाके बैठ गया है। तो यहाँ पे जो सत्तारूढ़ पार्टी है, इस समय जो पार्टी है यानी कि कांग्रेस की पार्टी है, चन्नी जी मुख्यमंत्री हैं, तो उसकी स्थिति ज़्यादा स्ट्रांग है, उनके जीतने के चांसेस भी ज़्यादा है। अगर हम अष्टम वर्ग देखेंगे तो उसमें भी जो पॉइंट्स आते हैं वो सत्तारूढ़ पार्टी के अच्छे आते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है, मेरा ऐसा मानना है कि जो सत्तारूढ़ पार्टी है वही जीतेगी, फिर से सत्ता में आएगी। ये आपका 10 मार्च 2022 का गोचर का, इसमें आप देख सकते हैं कि शनि है वो शुक्र के साथ है मकर राशि में, मार्स भी है यहाँ पे, और सूर्य उस दिन जो होंगे कुंभ राशि में होंगे जुपिटर के साथ में। तो ये जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसके लिए बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बना हुआ है इसमें। तो फ्रेंड्स मेरे अकॉर्डिंग जो है आप पार्टी को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, लेकिन जो कांग्रेस है, जो चन्नी जी हैं, उन्हीं के जो सत्तारूढ़ पार्टी इस समय है उसी के जीतने के चांसेस ज़्यादा है पंजाब में।
और चन्नी जी फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे। तो फ्रेंड्स, ये था पंजाब विधानसभा चुनाव 2022 का प्रेडिक्शन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना। और नेक्स्ट वीडियो अगर आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द आपको पता लग जाए मैं कौन सा नेक्स्ट वीडियो डालने वाली हूँ, तो आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन नेक्स्ट वीडियो का मिल जाएगा।